कोई
Good morning class 12B. Now we will start numericals of wave optics. तो Wave Optics के एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल्स हम लोग देख रहे हैं। टेन न्यूमेरिकल्स हैं इसमें। इसमें न्यूमेरिकल नंबर वन, 10.1 कह रहे हैं monochromatic light of wavelength. Monochromatic light है जिसकी वेवलेंथ इन्होंने दे रखी है 589 नैनोमीटर, तो मैंने इसको मीटर में चेंज कर लिया। Is incident from air on a water surface, तो what are the wavelength and frequency and speed. What are the wavelength, frequency and speed of reflected light. Reflected light के लिए तीनों चीज़ें निकालनी है। और सेकंड पार्ट में कह रखा है रिफ्रैक्टेड लाइट के लिए, रिफ्रैक्टेड लाइट के लिए, जबकि आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन गिवन है कि वाटर का 1.33 है। देखिए जब लाइट रिफ्लेक्ट होती है तो मीडियम चेंज नहीं होता, और मीडियम जब चेंज नहीं होगा तो वेवलेंथ में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी वेवलेंथ ये 589 नैनोमीटर ही रहेगी। और एयर में लाइट की जो स्पीड होती है वो three into ten to the power eight metre per second होती है। तब इन दोनों चीज़ों से मैं फ्रीक्वेंसी निकाल लूँगा। C is equal to nu lambda और न्यू is equal to हो गया सी बाई लैम्डा। सी की वैल्यू है three into ten to the power eight upon five eighty nine into ten to the power minus nine. अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू सॉल्व करने पे आ जाएगी five point zero nine into ten to the power fourteen hertz. तो ये फ्रीक्वेंसी हो गई। और चिल्ड्रन ये याद रखेंगे कि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने पे फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती। तो अगर मैं रिफ्रैक्टेड लाइट की बात करूं तो रिफ्रैक्टेड लाइट की भी वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, सॉरी फ्रीक्वेंसी यही रहेगी। Frequency 5.09 into ten to the power fourteen hertz ही रहेगी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी जो है सोर्स की प्रॉपर्टी होती है, मीडियम की नहीं। और लैम्डा निकालने के लिए ये फॉर्मूला लगा लेंगे। लैम्डा इन वाटर अगर निकाल लेंगे तो लैम्डा बाई एन फॉर्मूला होता है, यानी 589 into ten to the power minus nine upon one point three three को फोर बाई थ्री लिख सकते हैं। और इसको अगर मैं सॉल्व करूं इसको अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो 444 forty four into ten to power minus nine metre आ जाती है, या 444 नैनोमीटर। न्यू और लैम्डा मालूम है तो v is equal to nu lambda फॉर्मूले से 444 forty four into ten power minus nine into five point zero nine into ten to the power fourteen. जब इसको सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाती है two point two six into ten to the power eight metre per second. ये स्पीड आ जाएगी। ये क्वेश्चन नंबर था ten point one. Now question number ten point three, ten point two numerical नहीं है। क्या रखा है? The refractive index of glass. Glass का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है। तो पूछा what is the speed of light in glass. Glass में स्पीड निकालनी है, जबकि वैक्यूम में हमें मालूम है। तो डायरेक्ट फॉर्मूला है n is equal to C upon V. इससे v की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे c बाई एन फॉर्मूले से। C की वैल्यू मालूम है three into ten to the power eight upon n है वन पॉइंट फाइव, तो ग्लास में स्पीड आ गई two into ten to the power eight metre per second. Now question number 10.4. In a Young's double slit experiments, the slits are separated by separation between the slits दे रखा है स्मॉल डी की वैल्यू 0.28 मिलीमीटर दे रखी है तो उसको मीटर में बदल दिया। And the screen is placed 1.5 metre away. Screen के डिस्टेंस को कैपिटल डी से लिखते हैं। The distance between the central bright and the fourth bright fringe, fourth bright fringe की सेंट्रल फ्रिंज से डिस्टेंस दे रखी है 1.2 सेंटीमीटर, तो उसको मैंने मीटर में चेंज कर लिया। वेवलेंथ लैम्डा निकालनी है, तो ब्राइट फ्रिंज के लिए ये फॉर्मूला होता है M D lambda by D, तो इससे हम लैम्डा की वैल्यू निकाल लेंगे X M into small D upon M into capital D. इसमें सबकी वैल्यू पुट करके सॉल्व कर लेंगे तो आंसर मिल जाएगा।